स्वागत करता हूं आप सभी का बिहार अपडेट के एक और फ्रेश एपिसोड में। यदि आपके पास राशन कार्ड है तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा। जैसा कि आप जानते हैं, पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि केंद्र सरकार की तरफ से मई और जून में पाँच पाँच किलो अनाज अतिरिक्त मिलेगा, यानी प्रति यूनिट पाँच किलो अनाज केंद्र सरकार की तरफ से मई और जून में आपको फ्री मिलेगा, जिसका एक भी पैसा आपको देना नहीं है। लेकिन आ, कल ही के आ, पेपर में भी आया था और परसों दिन गृह विभाग ने आदेश भी जारी किया था, जहां पर लिखा गया था कि राज्य सरकार भी आपको पाँच किलो अनाज देगी। लेकिन आज इस वीडियो में हम आपको क्लियर कर देंगे कितना अनाज आपको मिलेगा और इसके लिए आपको क्या पैसा देना है, नहीं देना है। तो चलिए हम आपको बता दें, यदि आपके पास राशन कार्ड है तो मई माह की बात करें तो यहाँ पर साफ बताया गया है कि राज्य के आठ दशमलव इकहत्तर करोड़ लोगों को इस महीने दस दस किलो मुफ्त अनाज मिलेगा। दस दस किलो का मतलब पहले समझ लीजिए आप, दस किलो का मतलब ये नहीं है कि आपके पास राशन कार्ड है, आपके परिवार में आठ सदस्य हैं, छः सदस्य हैं तो दस किलो आपको वहाँ पर मिलेगा। नहीं, आपके परिवार में मान लीजिए चार सदस्य हैं, ठीक है, चार सदस्य को पाँच किलो के हिसाब से बीस किलो मिलता है, ठीक है। तो जो बीस किलो आपको मिलता है उसके अतिरिक्त केंद्र की तरफ से आपको बीस किलो और, यानी चालीस किलो हो गया, जिसमें बीस किलो जो केंद्र की तरफ से मिल रहा है उसका पैसा आपको नहीं देना है, और जो बीस किलो और मिलेगा जिसका पैसा आपको देना था, लेकिन अब आपको बता दें वो पैसा भी आपको नहीं देना है, ठीक है। जो जो बीस किलो है वो बीस किलो का जो पैसा है वो केंद्र यहाँ पर उसका जो है केंद्र सरकार देगी, और जो और अतिरिक्त बीस किलो है उसका पैसा आपको राज्य सरकार देगी। यानी बीस किलो आपको, चार अगर व्यक्ति हैं आप परिवार में तो बीस किलो केंद्र सरकार की तरफ से और बीस किलो राज्य सरकार की तरफ से मुफ्त में दिया जाएगा, ठीक है। यानी प्रति यूनिट दस दस किलो, ठीक है। एक व्यक्ति का पाँच किलो केंद्र की तरफ से और पाँच किलो राज्य सरकार की तरफ से, बिल्कुल मुफ्त, ठीक है। समझ लीजिए इस बात को अच्छी तरीके से। ऐसा नहीं है कि फिर जाकर के आप पीडीएस या दुकानदार में जाएंगे और वहाँ पर अपने डीलर के पास जाकर के वहाँ पैसा दे देंगे, या वो आपसे पैसा मांगेंगे तो आप उसको पैसा दे देंगे, आपको एक रुपया भी वहाँ पर नहीं देना है। यहाँ पर आप साफ क्लियर बता दिया गया है, हमने आपको पिछले वीडियो में भी बता दिया था। आगे यहाँ पर बताया गया है कि राज्य के खाद्य सुरक्षा योजना के आठ दशमलव इकहत्तर लाख लाभुकों को मई माह में ये जो पाँच किलो अतिरिक्त और बात मैं कर रहा हूं राज्य सरकार की तरफ से, ये इसकी बात मई माह के लिए ही कही गई है, ठीक है। अगर जून में मिलेगा तो मैं आपको बता दूंगा, लेकिन जो राज्य सरकार की तरफ से फ्री मिलेगा वो मई में ही मिलेगा, और केंद्र की तरफ से मई और जून दोनों में है, ठीक है। तो केंद्र की तरफ से वो अलग है, वो तो चलेगा ही चलेगा, केंद्र की तरफ से जो है वो चलेगा ही चलेगा, मई में भी चलेगा, जून में भी चलेगा। लेकिन यहाँ पर राज्य सरकार की तरफ से जो फ्री मिलेगा आपको, जिसका पैसा जैसे मान लीजिए अभी तक आप जाते हैं ना राशन लेने, ठीक है, राशन उठाव करने जाते हैं, और वहाँ पर आप पाँच किलो एक व्यक्ति का है पाँच किलो मिलता है तो वहाँ पर चार व्यक्ति को उठाते हैं, बीस किलो का आपको पैसा पे करना होता था। लेकिन वहाँ पर जो बीस किलो अतिरिक्त मिलेगा केंद्र सरकार की तरफ से, उसका पैसा आपको नहीं पे करना होता था। और जो बीस किलो का पे करना होता था आपको पैसा, वो राज्य सरकार करेगी। यानी मई महीने में साफ तौर पर आप समझ लीजिए कि राज्य सरकार की तरफ से और केंद्र सरकार की तरफ से आपको अनाज मिल रहा है, बिल्कुल मुफ्त, आपको पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। आगे आपको बता दें, यहाँ पर बताया गया है कि राज्य में खाद्य सुरक्षा योजना के आठ दशमलव इकहत्तर लाख लाभुकों को मई माह में दस-दस किलो अनाज मुफ्त मिलेगा। इसमें पाँच किलो केंद्र और पाँच किलो राज्य सरकार आपको यहाँ पर देगी। आगे आपको बता दें, राज्य सरकार द्वारा मुफ्त अनाज देने के संबंध में खाद्य व उपभोक्ता संरक्षण विभाग के सचिव विनय कुमार ने बुधवार को सभी प्रमंडलीय आयुक्त और डीएम को पत्र भी भेज दिया है। तो क्लियर है, साफ है। यहाँ पर स्थानीय स्तर पर लोगों को इसकी जानकारी के लिए प्रचार प्रसार करने को भी कहा गया है। जैसा कि आप इस वीडियो को देख पा रहे हैं, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए अपने दोस्त के साथ, फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव के साथ, फेसबुक में, व्हाट्सअप में, ट्विटर में, इंस्टाग्राम में, जहां भी हो फैला दीजिए। प्रचार प्रसार आपको करना ही है, नहीं तो करप्शन इतना है कि आपको अनाज भी आ जाएगा राज्य सरकार की तरफ से, केंद्र सरकार की तरफ से, और मिलेगा भी आपको नहीं। कहे कहा जाएगा कि नहीं भैया आपको तो केंद्र वाला ही सिर्फ फ्री आया है, राज्य सरकार बाकी का तो आपको पैसा देना पड़ेगा, या केंद्र से नहीं आया है आपको राज्य सरकार की तरफ से आया है। तो ऐसी स्थिति में, ऐसी कोरोना महामारी स्थिति में जो डीलर हैं वो अपना भी पेट भरने का सोचते हैं। तो आपको बिल्कुल सचेत रहना है, सतर्क रहना है, पूरा आपको अनाज लेना है, राज्य सरकार वाला भी, केंद्र सरकार वाला भी, बिल्कुल मुफ्त में। साथ ही सुनिश्चित करने के लिए कहा गया है कि किसी भी परिस्थिति में किसी भी लाभुक से खाद्यान्न की राशि नहीं लेने, ठीक है, यानी किसी भी स्थिति में, किसी भी परिस्थिति में खाद्यान्न की राशि डीलर को नहीं लेना है, अन्यथा उस पर कार्रवाई की जाएगी। आगे आपको बता दें, पीडीएस दुकानदारों द्वारा एसएफसी को भुगतान की गई दो किस्तों में खाद्यान्न विवरण वितरण समाप्त होने के एक सप्ताह के अंदर दे दी जाएगी। ठीक है, पत्र में कहा गया है कि कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए गृह विभाग ने कई प्रतिबंध लगाए हैं। राज्य सरकार ने राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना 2013 के तहत सभी लाभुकों को 5-5 किलो अनाज मुफ्त देने का निर्णय लिया है। तो यहाँ पर ऐसा भी नहीं है कि केंद्र सरकार की तरफ से आपको मिल रहा है, मान लीजिए आपके व्यक्ति, आपके परिवार में चार व्यक्ति हैं तो 20 किलो वहाँ से मिलेगा और राज्य सरकार सिर्फ 5 किलो ही आपको देगा चार व्यक्ति के लिए। तो 5 किलो देगा तो उसको राज्य सरकार को पता नहीं है कि 5 किलो में चार व्यक्ति कहाँ से महीना खा पाएगा। पाँच व्यक्ति, पाँच किलो एक व्यक्ति के महीने के लिए ही काफ़ी नहीं है। ठीक है, तो इस बात को समझिएगा आप। पाँच पाँच किलो प्रति यूनिट सरकार की तरफ से भी, केंद्र सरकार की तरफ से भी और राज्य सरकार की तरफ से भी। आगे यहाँ पर बता दें कि यह अनाज खाद्यान्न मई और जून में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत आवंटित खाद्यान्न के अतिरिक्त होगा। ठीक है, तो यहाँ पर मई और जून माह में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत जो आवंटित खाद्यान्न है उसके ये अतिरिक्त होगा। ठीक है, आगे आपको बता दें, इधर राज्य भर में पीडीएस दुकानदार हड़ताल पर भी चले गए हैं। इनकी क्या मांग है, आइए आपको बता दें। सीएम स्तर पर वार्ता के बाद ही हड़ताल खत्म करेंगे पीडीएस संघ, यानी जितने भी डीलर हैं वो हड़ताल पर चले गए हैं। इनकी मांग क्या है, आइए आपको हम बता देते हैं। सीएम स्तर पर वार्ता के बाद ही हड़ताल खत्म करेंगे। यहाँ पर बताया जा रहा है कि आठ सूत्री मांग पर पीडीएस दुकानदारों ने बुधवार से हड़ताल शुरू कर दिया। पीडीएस दुकानदारों ने कहा है कि जब तक मुख्य मुख्यमंत्री स्तर पर वार्ता नहीं होगी तब तक हड़ताल खत्म नहीं करेंगे। फेयर प्राइस डीलर्स एसोसिएशन ने दावा किया है कि राज्य भर के सभी अड़तालीस हज़ार डीलर्स हड़ताल पर हैं। बुधवार को फेयर प्राइस डीलर्स एसोसिएशन की वर्चुअल बैठक में कहा गया कि सरकार पीडीएस दुकानदारों के साथ वर्चुअल या फिर प्रतिनिधियों को बुलाकर वार्तालाप करे, यानी इनसे बातचीत करे। संघ के प्रदेश अध्यक्ष वरुण कुमार सिंह ने कहा कि राज्य भर में अब तक कोरोना से इक्यावन डीलरों की मौत हो चुकी है। संघ की मांग है कि कोरोना संक्रमण तक पॉस मशीन में लाभुकों के बदले दुकानदार के अंगूठे निशान या मैनुअल माध्यम से अनाज वितरण किया जाए, यानी जो पॉस मशीन में अंगूठा लगता है उसको हटा दिया जाए, मैनुअल तरीके से खाद्यान्न वितरण किया जाए। ठीक है, इनका मांग है। किनका? जो पीडीएस दुकानदार है ना, यानी जो डीलर है, उनका मांग है। इसके पहले खाद्य उपभोक्ता संरक्षण विभाग के सचिव विनय कुमार ने साफ कर दिया है कि पोस्ट मशीन से अनाज वितरण की अनिवार्यता है। क्योंकि पोस्ट मशीन से अगर खाद्यान्न वितरण नहीं होगा ना तो लंबे स्तर पर यहाँ पर करप्शन होगा, अनाज ही खा जाएंगे वहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए, इसमें पाँच किलो अनाज केंद्र व पाँच किलो राज्य सरकार देगी, साफ बताया गया है। खाद्यान्न का वितरण पोस्ट मशीन बायोमेट्रिक सिस्टम से करना है। इसमें लाभुकों के अंगूठे का निशान या आंख स्कैन होगा। अगर फिंगरप्रिंट नहीं लेता है तो आंख का स्कैन आप करवा सकते हैं। दूसरा, केंद्र में मई और जून माह के मुफ्त अनाज के लिए केंद्र ने आठ दशमलव सत्तर, ठीक है, आठ दशमलव सत्तर लाख टन अतिरिक्त अनाज आवंटित कर दिया है। तीसरा, कोरोना संक्रमण के कारण गरीबों को भोजन की परेशानी से बचाने के लिए मुफ्त अनाज देने का यह निर्णय लिया गया है। चौथा, एक माह में चार दशमलव पैंतीस लाख टन का आवंटन मिलता है। एक लाभुक को प्रति माह तीन किलो चावल और दो किलो गेहूं पीडीएस से दिया जाता है, यानी कुल मिलाकर प्रति यूनिट पाँच किलो। पांचवा, यहाँ पर बताया गया है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून के तहत ग्रामीण क्षेत्र के पचासी दशमलव बारह व शहरी क्षेत्र के चौहत्तर दशमलव तिरपन प्रतिशत लाभुकों को अनाज दिया जाता है। तो आपने समझ लिया, सुन लिया। पेपर कटिंग का जो स्क्रीनशॉट है वो यहाँ पर आपको दिख ही गया होगा।
तो आपको सचेत रहना है, सतर्क रहना है, घर पे ही रहना है और जो राज्य सरकार की तरफ से आपको मिल रहा है और केंद्र सरकार की तरफ से, इसको आपको छोड़ना नहीं है, ठीक है। और यदि आपका पीडीएस दुकानदार या फिर आपका जो डीलर है वो मनमानी करता है तो ऐसे में नीचे स्क्रीन पर एक नंबर दिख रहा होगा, उस पर लगाकर शिकायत कर सकते हैं, या फिर गूगल पर सर्च करेंगे अपने ज़िले का डीएम का नंबर और डायरेक्ट डीएम को फ़ोन करके वहाँ भी शिकायत कर सकते हैं, या फिर अपने पंचायत के जो भी लोग हैं, मुखिया हैं या वार्ड पार्षद हैं, लेकिन मुखिया वार्ड पार्षद नहीं सुनते, आप इनको छोड़ ही दीजिए, डीएम के पास करिए, ठीक है, डायरेक्ट वही सही रहेगा, या फिर आप कॉल कर लीजिए, ठीक है। Online शिकायत भी आप कर सकते हैं, जिसके रिगार्डिंग हमने ऑलरेडी पहले वीडियो बना दिया है। तो बस, और बिल ज़रूर लीजिए, जो बिल वहाँ से निकलता है, दुकान, जो पीडीएस दुकानदार है जहाँ से बिल निकलता है, उस बिल में आपको क्लियर लिखा हुआ रहेगा कि आपका जो राज्य सरकार की तरफ से अनाज मिला और केंद्र सरकार के तरफ से जो अनाज मिला वो कितना मिला, तो उसमें कोई फेरबदल नहीं होता है और जो बिल में आपको मिले वही आपको वहाँ से उठाव कर लेना है, ठीक है। या फिर आप Online के माध्यम से भी चेक कर सकते हैं मेरा राशन, या फिर गूगल में आप सर्च करेंगे ई पोस्ट पर जाकर के आप अपना ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को देख सकते हैं। आशा करता हूँ, उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में फ्रेश टॉपिक के साथ, तब तक के लिए विदा दीजिए, good bye and take care.